आप लोग अच्छी होंगे और मज़े में होंगे मैं भी ठीक हुँ आए दोस्तों आज आप लोगों के साथ में अपने ब्लॉग में मतड़ के कुछोरी की रेच्टी शेयर करती हूँ तो इसके लिए मैंने सबसे पहले पैन गैस पे चड़ाई उसमें तेल डाली तेल गर्म होने के बाद उसमें जीरा का फोरण डाली फोरण चटकने के बाद उसमें जो बेसिक मसाला होता है हल्दी धनिया पादर मीश पॉडर जीरा पॉडर यह से मजरत का पेस्ट वोचब डा अच्छे से मंगया तो उसमें किया हुआ मटर डाल दी देखिए दोस्तो मटर डालने चे बाहल उसके संग मसाला के संग भूंजने के साथ देखिए मिक्स हो gaya कर देंате है इसलिए मसाला के संग भूनने के साथ मिक्स हो गया यह देखिए फार्णली मटर का एस्टॉफिंग तैयार हो चुका है यह दम से सुखा सुखा भून गया इसके बाद मैंने आटा लगाई आटा में मैंने रिफाइन नमक और थोड़ा सा आजवाईन डाल ले देखिए दोस्तों मेरा आटा बूंदा गया यह देखिए मैंने मतर को हां से मिला के दिखी इदम बहुत अच्छे तड़ीका से मिक्स हो चुका है मतर और मसाला मतर का इस्टपिंग तैयार हो गया यह दिखी दोस्तों मैंने पेन को गैस पे चला दी उसमें रिफाइन वाइल डाल दी गर्म होने बाद उसमें उचोरी डाली वैसे भी आप लोगों को पता ही होगा कि भड़ा हुआ को चोरी मिडियम फ्लेम पे ही बनाया जाता है हाई फ्लेम करने पे अंदर तक अच्छे से नहीं पकता है इसलिए भड़ा हुआ कोई भी चीज होता है उसको मिडियम फ्लेम पे ही बनाते हैं जिससे अंदर तक बहुत अच्छे तरीका से पक चाता है आए दोस्तों मतर की कचरी तयार हो चुका है आए आप लोग भी खाईए लिए दोस्तों आप लोग कमेंट का जवाब है आप लोग वीडियो ब्लॉग देखने के बाद कमेंट किया किजिये आप लोग एक भी कमेंट नहीं करते हैं आप लोग कमेंट किजियेगा कुछ आप लोग अपना कोशन करियेगा पुछेगा तब तो ना मैं बताऊंगी या अपना नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी आप लोग तो कुछ कोशन ही नहीं करते हैं वैसे दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताएगा कि आप लोग का मतर की कोशोरी की रेस्पित कैसा लगा में देखिये यमी यमी सा मतर यी कोशोरी बनकर तयार है वैसे भी दोस्तों आप लोग के साथ कर चुकी हूँ फिछली व्लॉग में कि मैं अकेली ही राती हूँ इसलिए जो भी बनाती हूँ मैं अपने हिस्से का ही बनाती हूँ क्योंकि मेरे साथ कोई नहीं राता है इसलिए मैं थोरा सा ही अपने हिसाब किसे खाना बनाती हूँ ये देखिए इनम से सौफ्ट अंदर कर पूरा अच्छी तरीके से पका हुआ है इतना स्वाप ठेकी हुरनी के बाद ही इदन से थूरा से हो गया बहुत यह में कचोड़ी बना सा दोस्तु थैंक यू